फ्रेंड्स, कल मैंने अपने चैनल के ऊपर Dell Alienware M seventeen R three और M fifteen R three का कंपैरिजन अपलोड किया था और वहीं पर कमेंट्स के अंदर एक भाई ने पूछा कि Asus T U F A fifteen जो मॉडल है, gaming laptop है, क्या ये Pakistan के अंदर अवेलेबल है या फिर नहीं है, अगर अवेलेबल है तो इसकी क्या price है। और उन्होंने पूरी की पूरी स्पेक शीट लिख दी थी क्या अगर हम gaming laptop के लिए यानी कि गेमिंग करने के लिए ये वाला लैपटॉप कंसिडर करते हैं तो क्या Pakistan से या फिर जहाँ से मिले बाय करना चाहिए या फिर नहीं, और हमारी ये गेमिंग नीड्स को पूरा करेगा या फिर नहीं, तो इसके बारे में थोड़ा सा बताएँ। तो लें जी, वीडियो हाजिर है। इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे Asus TUF A fifteen model के बारे में। सारी के सारी स्पेसिफिकेशन, सारी details, सारा का सारा hardware performance, सब कुछ मैं आप लोगों के इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं, तो वीडियो के अंत तक लाजमी देखते रहिए। Asslam O Alaikum and welcome friends, I am W here and you are watching M T video series. Now this is the knowledge time. Welcome back friends and you are watching modern technology explanation video series. तो फ्रेंड वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दो वीडियोस मैं आपको रिकमेंड करता हूं अगर आप लैपटॉप्स के अंदर इंटरेस्टेड है। Alienware M seventeen R three twenty twenty model की unboxing और review चैनल के ऊपर पहले से मौजूद है। आई बटन को क्लिक कर लें यहाँ ऊपर, या फिर आप लोग डिस्क्रिप्शन से चले जाएँ, मिल जाएगी। दूसरी लैपटॉप अगर आप लोग Pakistan के अंदर कोई भी इंपोर्ट करना चाहते हैं, कितनी ड्यूटी पड़ती है, क्या टैक्स पड़ता है, सब कुछ कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं लैपटॉप मंगवाने से पहले ही घर बैठे बैठे, वीडियो अपलोड हो चुकी है। डिस्क्रिप्शन के अंदर आई बटन के अंदर लिंक मिल जाएगा, वो देख लें। एम सेवनटीन और एम फिफ्टीन का कंपैरिजन देखना है वो देख लें। सब कुछ चैनल के ऊपर अवेलेबल है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आप लोगों के पास हर किस्म की टेक न्यूज़, चाहे मोबाइल फ़ोन से रिलेटेड हो, लैपटॉप्स हों, टैबलेट्स हों, स्मार्ट वॉचेस हों, सब कुछ आप लोगों के चैनल के ऊपर मिल जाएगा। अब हम आगे चलते हैं, आज की वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। और सबसे पहले मैं आप लोगों को जो बताना चाहता हूं वो ये है कि Asus TUF A fifteen जो मॉडल है Pakistan के अंदर अवेलेबल है, लेकिन बहुत ही लिमिटेड सा अवेलेबल है और इसके कुछ ही मॉडल्स अवेलेबल हैं। मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करूंगा कौन कौन से मॉडल्स अवेलेबल हैं, फिर उसके अंदर performance कौन कौन से यानी कि hardware कौन कौन सा मिलेगा, और उसके बाद एंड पर इसकी price के बारे में आप लोगों को बताऊँगा। तो सबसे पहली बात जो इंटरनेशनल मॉडल्स हैं हम उनके बारे में बात कर लेते हैं कि टोटल आपको इस लाइनअप के अंदर यानी कि ए फिफ्टीन के अंदर यानी कि इस पूरे के पूरे मॉडल के अंदर कौन कौन सा hardware देखने को मिल जाता है। तो डिज़ाइन लैंग्वेज जो थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता देता हूँ, gaming laptop है, अच्छे फैंस यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, थर्मल्स थोड़ी सी अच्छी performance यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, इसका थोड़ा सा स्टेल्थ लुकिंग डिज़ाइन है, थोड़े से एजी शार्प एज हैं, और उसके बाद आप लोगों को एक ऐसी लुक मिलती है कि आपको देख के लगता है कि नहीं नॉर्मल लैपटॉप नहीं, इसकी जो बिल्ट है वो गेमिंग के ऊपर हुई है, गेमिंग टाइप का थोड़ा सा इसका डिज़ाइन है जो कि दिखने में थोड़ा सा कूल भी लगता है। दो फिनिशेस आपको इस, इसके अंदर मिलेंगी, एक थोड़ी सी ज़्यादा गेमिंग टाइप है, एक थोड़ा सी सटल लुक के साथ आता है। तो आप लोग दोनों में से कोई सा भी चूज़ कर सकते हैं जो आपको, let suppose आपने बिल्कुल ही गेमिंग करनी है, आपने किसी को दिखाना नहीं है तो आप लोग एक गेमिंग इन्वायरमेंट के अंदर उसको यूज़ करना चाहते हैं तो वो वाला ले ले, वरना आप लोग यूनिवर्सिटी वगैरह इधर उधर लेके जाना चाहते हैं तो थोड़ा सा जो ओवर लगता है गेमिंग वाला, आप लोग सटल लुक वाला भी चूज़ कर सकते हैं। तो बाय the way ये इसके डिज़ाइन के बारे में था। नेसेसरी पोर्ट्स वगैरह आप लोगों को मिल जाती हैं इसके अंदर और सारे का सारा अच्छा बिल्ड क्वालिटी के अंदर बना हुआ देखने को मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके अंदर आप लोगों को मिलेगा क्या कुछ। तो सबसे पहली बात हम लोग करेंगे प्रोसेसर के बारे में। तीन प्रोसेसर इसके अंदर आप लोगों को देखने को मिलते हैं, ryzen five, ryzen seven और ryzen nine. Ryzen five का आप लोगों को फोर्टी सिक्स हंड्रेड मॉडल मिलेगा, ryzen seven का फोर्टी एट हंड्रेड मॉडल मिलेगा और ryzen nine का आप लोगों को फोर्टी नाइन हंड्रेड मॉडल इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। अब जो आप लोगों को यहाँ पर ryzen five और ryzen nine मिलता है, इसकी जो मिनिमम क्लॉक स्पीड है वो थ्री पॉइंट ज़ीरो है और इसी के साथ साथ जो आप लोगों को ryzen seven मिलता है उसकी minimum clock speed two point nine gigahertz है और मैक्सिमम जो है वो सबसे अगर नीचे वाला देखें ryzen five तो वो जाता है फोर पॉइंट ज़ीरो तक और उसका दूसरा वाला four point two Ryzen seven और फोर पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ तक जाता है ryzen nine. तो ये सारे के सारे आप लोगों को ryzen की फाइव सीरीज़, सेवन सीरीज़ और नाइन सीरीज़ के प्रोसेसर देखने को मिल जाते हैं। गेमिंग के हिसाब से काफ़ी सॉलिड परफॉर्मेंस के साथ ये आते हैं। अभी हम बात करते हैं जी पी यूज़ के बारे में कि तीनों प्रोसेसर के साथ हमें जी पी यूज़ कौन कौन से देखने को मिल जाते हैं। टोटल आप लोगों को जो सा ही मॉडल चूज़ कर लें, चार जी पी यूज़ आप चूज़ कर सकते हैं। पहला यानी कि एनवीडिया का सिक्सटीन फिफ्टी, दूसरा आप लोगों को यहाँ पर मिलेगा एनवीडिया का सिक्सटीन फिफ्टी टी I, तीसरा आप लोगों को मिलेगा सिक्सटीन सिक्सटी टी I और चौथा और सबसे पावरफुल आप लोगों को मिलेगा एनवीडिया का R T X twenty sixty. अब अगर आप लोग इनकी कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो सिक्सटीन फिफ्टी आप लोगों को चार G B G D D R six V RAM के साथ देखने को मिल जाएगा, इसकी ये वीडियो मेमोरी है। अगर आप लोग बात करते हैं सिक्सटीन फिफ्टी टी I की तो इसी तरह इसका ये थोड़ा सा एक स्टेप अप वेरिएंट है। सिक्सटीन सिक्सटी टी I की तो आप लोगों को मिलेगा six G B G D D R six memory के साथ और ट्वेंटी सिक्सटी आप लोगों को मिल जाएगा, वो भी six G B G D D R six memory के साथ आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो ये सारे के सारे जी पी यूज़ हैं एक काफ़ी अच्छी और सॉलिड परफॉर्मेंस के साथ आते हैं जिस प्राइसेस के अंदर जो लैपटॉप जो है फॉल करता है। और उसके बाद अगर हम इसके नेक्स्ट पोर्शन पर जाते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को डिस्प्ले जो है टोटल सात किस्म के डिस्प्ले देखने को मिल जाते हैं। गेमिंग के लिए आप अपने लिए जो है वो जो आपको बेस्ट लगे वो आप लोग डिस्प्ले चूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को थोड़ा सा बताना चाहता हूँ, एक दो चीज़ें बता दूँ ताकि आप लोग अपनी डिस्प्ले चूज़ करते वक्त कोई गलत डिस्प्ले ना चूज़ कर लें, ताकि आप लोगों का जो गेमिंग एक्सपीरियंस है उसके ऊपर कोई बुरा असर ना पड़े। सबसे पहली बात, minimum one forty four hertz वाला पैनल चूज़ करें, यानी कि उसका जो रिफ्रेश रेट हो कम अज़ कम वन फोर्टी फोर हर्ट्स हो। दूसरा, आप लोगों को जो पैनल चूज़ करना है वो I P S choose कर लें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तीसरी चीज़, आप लोग कलर गैमट का थोड़ा सा ध्यान रखिए। अब कलर गैमट्स ये होते हैं कि जितने भी शेड्स हमें कलर्स देखने को मिलते हैं, रेड है, ग्रीन है, ब्लू है, पिंक है, पर्पल है, मजेंटा, सियान, जो भी कलर्स हम अपने लैपटॉप की या मोबाइल फ़ोन की डिस्प्ले के अंदर देखते हैं वो एक पर्टिकुलर एक ट्रायंगल आपको मिलता है, उसके अंदर काफ़ी सारे शेड्स होते हैं। अब उसको अडोबी आर जी बी कहते हैं, उसको N T S C colour gamut भी बोलते हैं, आर जी बी बोलते हैं, एस आर जी बी भी बोलते हैं। तो आप लोग देखें कि सबसे ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को कलर रेंज किस कलर गैमट के अंदर मिल रही है, किस डिस्प्ले के अंदर मिल रही है, आप लोग वो चूज़ कर सकते हैं। S R G B seventy six percent तक मिल सकती है। उसके बाद एन टी एस सी अगर आप लोगों को सेवेंटी सिक्स मिलती है तो वो और ज़्यादा अच्छा है, अडोबी आर जी बी मिलती है तो और ज़्यादा अच्छा है। तो आप लोग इसका थोड़ा सा ध्यान रख लीजिए। उसके बाद अगर हम बात करते हैं इसकी रैम के बारे में, तो चार जी बी से शुरू होकर यहाँ पर आप लोगों को सोलह जी बी तक की रैम देखने को मिल जाती है। एक मॉडल के अंदर चार जी बी मिलेगी, दूसरे के अंदर आठ जी बी, तीसरे के अंदर आठ जी बी और चौथे के अंदर आप लोगों को सोलह जी बी रैम का ऑप्शन भी मिल जाता है। अब जिस तरह आप लोगों का प्रोसेसर थोड़ा सा कम होगा तो रैम कम मिलेगी, प्रोसेसर थोड़ा सा अच्छा लगाएंगे सेवन सीरीज़ नाइन सीरीज़ तो रैम आपको लोगों को उससे ज़्यादा भी अच्छी मिल जाएगी। और सेवन सीरीज़ के साथ आप लोग ट्वेंटी सिक्सटी भी ले सकते हैं और नाइन सीरीज़ के साथ आप लोग भी ट्वेंटी सिक्सटी जो है आर टी एक्स का जी पी यू वो आप लोग ले सकते हैं। और जो सबसे कम होगा यानी कि ryzen five, उसके अंदर I think आप लोगों को ट्वेंटी सिक्सटी नहीं मिलेगा, आप लोग सिक्सटीन सिक्सटी टी आई तक ही लिमिटेड रहेंगे। उससे आगे जाने के लिए आप लोगों को प्रोसेसर भी थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा। तो ये इसकी रैम के बारे में बात है। डिस्प्ले के साथ ऑप्शन मौजूद है, मैंने आप लोगों को सब कुछ बता दिया है, आप लोग जो सा अच्छा लगे वो चूज़ कर सकते हैं। और अब बात करते हैं हम इन सारे लैपटॉप्स की, इस पूरे के पूरे मॉडल की price के बारे में। और उससे पहले एक दो चीज़ें मैं आप लोगों को और बता देता हूँ। पहली बात मैं आप लोग को ये बता देता हूँ कि इस लैपटॉप के अंदर सेवनटीन इंच का पैनल भी आता है, लेकिन इशू ये है कि वो वाला मॉडल जो है अभी अनअवेलेबल है, यानी कि वो थोड़ा सा शॉर्ट चल रहा है, जिसकी वजह से आप वो नहीं खरीद सकते। तो आप लोगों को ए फिफ्टीन यानी कि पंद्रह इंच वाले मॉडल के मॉडल के साथ ही जाना पड़ेगा। और जिस price रेंज के अंदर जी आ रहा है तो मेरा ख्याल है पंद्रह इशारिया छः इंच वाला डिस्प्ले भी ठीक ठाक काम कर जाए अगर आप लोग अपने लिए सही वाला डिस्प्ले चूज़ कर लेते हैं। दूसरी एक चीज़ जो है वो एसस क्लेम करता है, आप लोग उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं कि अगर इसके अंदर डस्ट पार्टिकल्स वगैरह चले जाते हैं फैंस के अंदर तो उसको ऑटो रिमूव करने की सलाहियत रखता है, यानी कि वो एक जगह पर डस्ट पार्टिकल सारे इकट्ठे होते रहते हैं और फिर खुद ही फ़ैन जो है उसको ब्लो करके बाहर फेंक देता है। दूसरी चीज़ यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि इसका डिस्प्ले जो है वो एनवीडिया की जी सिंक टेक्नोलॉजी के साथ आता है। अब ये जी सिंक क्या होता है इसके लिए एक अलग से वीडियो है, आप लोग उस वीडियो के अंदर वो सारी चीज़ें जो है वो सीख सकते हैं। अगर जिस वक्त आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं वो वीडियो चैनल पर आ गई हुई तो डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका भी लिंक होगा, आई बटन के अंदर भी लिंक होगा, आप लोग वो देख सकते हैं कि जी सिंक कैसे काम करता है। और मैं आप लोगों को पहले बता देता हूँ, अगर आप लोग डिस्प्ले ले रहे हैं साथ में जी सिंक मिल रहा हो तो वो लाजमी ले लीजिएगा, आप लोगों को काफ़ी अच्छा और काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा। फाइनली बात करते हैं इस लैपटॉप की price के बारे में। तो price के अंदर ओवरऑल जो मैंने Pakistan से बाहर यानी कि इंटरनेशनल मार्केट की जो price देखी है, डायरेक्ट अगर बिना टैक्स के बिना किसी ड्यूटी के यानी कि डायरेक्ट डॉलर से आप लोग Pakistan की price के अंदर कंपेयर करते हैं तो यहाँ पर जो ryzen seven है forty eight hundred Ryzen seven processor है और इसके साथ साथ आप लोगों को सिक्सटीन जी बी की रैम मिलती है और उसी के साथ साथ आप लोगों को पाँच सौ बारह जी बी की N V M E M dot two S S D मिलती है। तो इस कन्फिग्रेशन के साथ one forty four hertz panel के साथ फिफ्टीन इंच वाला मॉडल इस कन्फिग्रेशन के साथ twenty sixty R T X का जी पी यू लगाकर आपको पड़ेगा एक लाख बयासी हज़ार से लेकर एक लाख चौरासी हज़ार तक। तो ये जो इंटरनेशनल मार्केट के अंदर इसकी price है यू एस के अंदर, तो वहाँ से अगर आप लोग ख़रीदते हैं इतने का पड़ेगा। Pakistan के अंदर अगर आप लोग इंपोर्ट करेंगे तो ड्यूटीज़ कितनी पड़ेंगी, टैक्स कितने पड़ेंगे, टाइम कितना लगेगा, सारी इन्फॉर्मेशन लिंक मौजूद है ऊपर नीचे दोनों जगह पर, देख लीजिएगा, आप लोगों को पता चल जाएगा इंपोर्ट करना चाहते हैं। अगर आप लोग इसे Pakistan से ख़रीदना चाहते हैं तो यहाँ पर दो वेबसाइट्स हैं जहाँ से आप लोग ये ख़रीद सकते हैं, एक आई शॉपिंग और दूसरी सी जोन या कंप्यूटर जोन। एक ही वेबसाइट है, दो नाम है, कभी सी जोन भी लिख सकते हैं गूगल पर आप लोग और कंप्यूटर जोन भी लिख सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को एक वेबसाइट के ऊपर दो लाख ग्यारह हज़ार का लैपटॉप मिलेगा और एक के ऊपर दो लाख बारह हज़ार का मिलेगा, लेकिन डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा है as compare to international market में। आप लोगों को बता देता हूँ, सबसे पहले तो आप लोगों को सिर्फ यहाँ पर जो है वो ryzen seven की सपोर्ट मिलेगी, ryzen nine वाला प्रोसेसर अभी मौजूद नहीं है। दूसरी बात, यहाँ पर आप लोगों को आठ जी बी रैम मिलेगी, सोलह जी बी वाला ऑप्शन मौजूद नहीं है। तीसरी बात, यहाँ पर आप लोगों को जो डिस्प्ले पैनल है वो सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी हर्ट्ज़ वाला देखने को मिलेगा, जो कि गेमिंग के लिए बिल्कुल भी ऑप्टिमल नहीं है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। मिनिमम छोटी मोटी गेम्स आप लोग खेल सकते हैं। Let suppose आप pubg मोबाइल को एमुलेटर के ऊपर डाल कर लैपटॉप में खेल रहे हैं तो वो तो वैसे ही उसके एक फिक्स फ्रेम रेट्स आते हैं गेम लूप के अंदर, सिक्सटी फ्रेम उससे ऊपर आप जा नहीं सकते, वो आप खेल सकते हैं। कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल वाले लैपटॉप में वो तो वो इतना चलता है, ठीक है, जो कम फ्रेम रेट पर थोड़े एक्शन के साथ गेम्स हैं वो इतनी चलती हैं। लेकिन अगर आप लोग वारजोन खेलते हैं, अगर आप लोग pubg पीसी खेलते हैं, अगर आप लोग एपेक्स लेजेंड या फिर फोर्टनाइट वगैरह खेलते हैं तो वहाँ पर आप लोग बिल्कुल भी डिस्प्ले काम नहीं करेगा। आप लोग Pakistan से फिर इसको मत खरीदिए, आप लोग कम अज़ कम इसको इंटरनेशनल मार्केट से ख़रीद कर, या फिर आप लोग खुद कराची, लाहौर या फिर इस्लामाबाद यहाँ पर आकर आप लोग मार्केट से खुद देख कर जो है इसको ख़रीद सकते हैं। अगर आप लोग कहीं से मिल जाता है वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ वाला पैनल आपने कम अज़ कम लेना है ताकि आपका जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो अच्छा हो। उससे कम का पैनल आप लोग ना लीजिएगा। इन दोनों वेबसाइट के ऊपर जो लैपटॉप मौजूद हैं सिक्सटी हर्ट्ज़ पैनल के साथ मौजूद हैं और वो आपकी गेमिंग के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। इसलिए मैं आपको रेकमेंड करता हूँ कि आप लोग यहाँ से लैपटॉप ना ख़रीदें तो ही अच्छा है। आप लोग कोई और तरीके के साथ लैपटॉप को one forty four hertz display panel के साथ ढूंढ लें तो अच्छी बात है। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो, मुझे उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगा, साथ में आप लोगों के हेल्पफुल भी रहा होगा। वीडियो पसंद आए लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अगर आप लोगों के सवाल या कोई मशवरा या इन्फॉर्मेशन ऊपर नीचे आगे पीछे हो गई तो आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर या फिर ट्विटर के अंदर फिर देख सकते हैं, एज सुन एज पॉसिबल आपको रिप्लाई किया जाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।